हेलो मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। सो आज मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर Super Subtle tutorial लेके आया हूँ, जैसे आपने अभी की बिफोर आफ्टर देखा। तो चलो शुरू करते हैं। अभी हम फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मेरा फर्स्ट स्टेप पता ही है, हम कंसीलर लगा रहे हैं और कंसीलर आप देख के गेस कर सकते हो हम कौन सा लगा रहे हैं, जो कि है Too Faced. And I think मैंने जो इसमें शेड लगाया है वो है नेचुरल बेज। नेचुरल बेज लगाने के बाद कंसीलर को हम अच्छे से सॉफ्टली ब्लेंड करेंगे एंड जो मैं ब्रश यूज़ कर रहा हूँ वो है रियल टेक्निक का। देन फर्स्ट ऑफ ऑल जो हम देखो मैंने जो आई मेकअप करा है वो सुपर सटल करा है, तो इसमें इतने शेड्स हमें डालने की बिल्कुल भी नीड नहीं है। तो मैं सिर्फ ट्रांजिशन पे एक लाइटर ब्राउन सा शेड दे रहा हूँ और जो मैं पैलेट यूज़ कर रहा हूँ ये है क्रायोलन की बहुत ही अच्छी पिगमेंटेड पैलेट। मेरी अभी तक की ये मतलब बहुत फेवरेट पैलेट है और देख सकते हो आप इसके कलर्स न्यूट्रल्स हैं जो हमारी सारी ब्राइड्स पे यूज़ होते हैं। तो ट्रांजिशन पे मैं बहुत सॉफ्ट सा लाइट ब्राउन दे रहा हूँ एंड आउटर कॉर्नर पे विद मेरा मीडियम ब्लेंडिंग ब्रश मैं थोड़ा सा डार्कर शेड दूंगा। एक completely matte eye shadow makeup करने लगे हैं। आजकल बहुत ट्रेंडिंग है सटल मेकअप्स और वही अच्छे लगते हैं यार, नेचुरल मेकअप्स ही अच्छे लगते हैं। बहुत भड़कीले मेकअप मेरा टेस्ट नहीं है, तो इसीलिए मैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ये मेकअप कर रहा हूँ। आई होप आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। तो सिमिलर जो मैंने शेड पिक करा है, थोड़ा सा डीपर ब्राउन वो आउटर कॉर्नर पे कर रहे हैं और थोड़ा सा लैश लाइन पे उसको स्मज कर रहे हैं। और गाइज़ अगर आपने क्विक ट्यूटोरियल्स देखने हैं, मेरी न्यू अपडेट्स देखनी है, मेरी न्यू क्लासेस देखनी है, तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, Himanshu Gupta Makeup पेज, जो आपको वीडियो के राइट बॉटम कॉर्नर पे मेरा यूज़र नेम दिख रहा होगा, तो आप उसको टाइप करके फॉलो कर सकते हो। अभी हम फ्रंट पे लाइटर मैट शेडो को डैप कर रहे हैं, अपने बेस को सेट कर रहे हैं क्योंकि मेरे को सुपर सटल रखना है। तो सिर्फ मैं मैट में हल्का सा आई शेडो कंप्लीट करने लगा हूँ। तो कोई भी आप छोटा सा फ्लैट या ब्लेंडिंग ब्रश लेके मैट शेडो को फ्रंट टू थर्ड एरिया में प्लेस कर सकते हो। तो जैसे कि हमारा आई मेकअप कंप्लीट होने जा रहा है, तो थोड़ा सा लैश लाइन पे मैं फॉरएवर 52 की ब्राउन पेंसिल यूज़ कर रहा हूँ। ये फॉरएवर 52 की ब्राउन पेंसिल और रिकोड की ब्राउन पेंसिल मेरे को दोनों ही बहुत अच्छी लगती है, मेरी अभी करंट फेवरेट है। ईजी समझ होती है और इनका जो कलर इंटेंसिटी वो बहुत ही अच्छी है। तो हम छोटा सा पेंसिल ब्रश लेंगे और उसे स्मज करेंगे। गाइज़ ये थोड़ी सी वीडियो फास्ट फॉरवर्ड में है क्योंकि अगर आप देखोगे स्लोली तो बहुत स्टेप वही है बट, अ, बहुत स्लोली लगेगा आपको, थोड़ा सा बोर हो जाएगा, तो इसलिए थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड किया है, बट आपको मैं धीरे धीरे समझाता रहूँगा। तो सेम दूसरी आई पे हम लाइनर को स्मज कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं आपको सॉलिड लाइनर देना ही देना है, आप स्मज आउट लाइनर भी दे सकते हो जो कि बहुत अच्छे लगते हैं।
अब इसके बाद मैं ब्लैक जेल लाइनर ले रहा हूँ, थोड़ा सा लैश लाइन पे स्मज कर रहे हैं। ब्लैक शेडो से आपको अच्छे से स्मज करना है इसे और इसकी लाइन नहीं आनी चाहिए। जस्ट एक लाइनर को डेप्थ देने के लिए, लैश लाइन पे डेप्थ देने के लिए, ताकि लैशेज़ और हमारी ओरिजिनल लैशेज़ में डिफरेंस ना आए, तो थोड़ा सा ब्लैक कलर को आप स्मज कर सकते हो। जो ब्लैक कलर मैं यूज़ कर रहा हूँ ये अर्बन डीके का ब्लैकआउट शेडो है। जनरली हमारे जो ब्लैक शेडोज़ होते हैं वो पैलेट में से ख़त्म हो जाते हैं, तो हमें नहीं मिलते हैं अलग से, तो इसलिए अर्बन डीके का ब्लैकआउट शेडो आप ले सकते हो, जिसका फॉल ऑफ बहुत कम है और इंटेंसिटी उतनी ही डबल है। देन अब हम अपने फेस मेकअप की तरफ बढ़ेंगे। तो फेस मेकअप बढ़ते ही हम सबसे पहले क्या करेंगे, प्राइमर। तो मेरा जो मोस्ट फेवरेट प्राइमर है वो है Smashbox photo finish primer. बहुत ही अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है, हर स्किन टाइप पे जाता है। आंखें बंद करके इसे यूज़ कर सकते हो, आंखें बंद करके इसे परचेज़ कर सकते हो। थोड़ा सा कॉस्टली है बट आपका मेकअप इसे बहुत फ्लॉलेस और सारी प्रॉब्लम से आपको बचाएगा। स्टे भी रहेगा, स्किन प्रोटेक्शन भी रहेगी, स्मूथनेस भी रहेगी, ग्लोइनेस भी रहेगी, हर स्किन टाइप के लिए सही है। तो जो हमारा नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है करेक्शन। करेक्शन बहुत ज़रूरी स्टेप है, अगर करेक्शन नहीं करेंगे तो फेस ग्रे हो सकता है या ज़्यादा देर लॉन्ग स्टेबिलिटी मेकअप की हमारी नहीं रहेगी। तो करेक्शन ज़रूरी करना ही है आपको। तो आप ऑरेंज करेक्टर एंड एले गर्ल का मैंने यूज़ करा है, इसमें वार्म हनी करेक्टर, दोनों को मिक्स करके हल्का हल्का कवरेज कर रहे हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा कवरेज की नीड नहीं है, बहुत ज़्यादा मेकअप मतलब फेस पे डार्कर प्रॉब्लम्स नहीं हैं, तो उसके अकॉर्डिंग ही हम अपनी करेक्शन करेंगे। ये ना हो कि प्रॉब्लम्स कम है और हम ऑरेंज बहुत ज़्यादा लगा रहे हैं, इतना भी नहीं लगाना आपको। और जब मैं ब्रश यूज़ कर रहा हूँ, आई थिंक ये ब्रांडन का ब्रश है, टेपर्ड ब्रश। आप कोई भी फ्लफ़ी ब्रश ले सकते हो या फ्लैट ब्रश ले सकते हो। जनरली मैं हर एक चीज़ के लिए फ्लफ़ी ब्रश प्रेफर करता हूँ, मेरी पर्सनल प्रेफरेंस है, मैं उसमें ज़्यादा कंफर्टेबल हूँ, तो आप फ्लैट ब्रश भी ले सकते हो। जो अभी आप मैं अप्लाई कर रहा हूँ वो फाउंडेशन अप्लाई कर रहा हूँ, नार्स की फाउंडेशन हम अप्लाई कर रहे हैं। मेरी most favourite and always all time favourite मेरी नार्स है, तो मैं नार्स का लॉन्ग वेयर फाउंडेशन यूज़ कर रहा हूँ और फुल फेस पे with the help of flat brush हम डैब कर रहे हैं, बट इन लेसर क्वांटिटी, जितनी हमें रिक्वायर्ड है, बहुत ज़्यादा आपको नहीं लगानी है। हम क्या करते हैं, नोज़ के कॉर्नर पे, लिप्स के कॉर्नर पे, नोज़ के नीचे या लिप्स के नीचे लगाना भूल जाते हैं। तो आप ऑलवेज़ उनके लिप्स इन करवा के जो भी आपके पास एरियाज़ बच जाते हैं नोज़ के कॉर्नर आप फ्लैट ब्रश से ही फिल करो, क्योंकि वहाँ तक ब्लेंडर से ब्लेंडिंग नहीं हो पाती है। तो अगर आप फिल करके चलोगे आपके मेकअप में बहुत ज़्यादा नीटनेस रहेगी। और यही कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स होते हैं जो हम करना भूल जाते हैं और मेकअप में हमारे डार्कनेस कहीं ना कहीं से विजिबल होती रहती है। तो लिप्स के कॉर्नर, नोज़ के कॉर्नर, नोज़ के नीचे वाला एरिया, लिप्स के नीचे वाला एरिया को आपने अच्छी तरह फ्लैट ब्रश से ही फिल करना है।
मेरा हेड बहुत ज़्यादा आ रहा है वीडियो में, प्लीज़ इग्नोर करना। <laughs> मैं नहीं अवॉइड कर सकता इसको बिल्कुल भी। इधर उधर हमें <laughs> इधर उधर देखना पड़ता है मेकअप करते हुए। तो अभी जो मैं ब्लेंडर यूज़ कर रहा हूँ ये प्लूम का ब्लेंडर है गाइस। लिटरली ये ब्लेंडर बहुत अच्छा है, आप आंख बंद करके इसे बाय कर सकते हो। मैं इधर कोई भी प्रमोशन नहीं कर रहा, तो ये ब्लेंडर बहुत अच्छा है, आप इसे बाय करो, बहुत ही सॉफ्ट और बस मेरे को बहुत अच्छा लगता है ये ब्लेंडर। मैंने बहुत सारे बाय करके रखे हुए हैं और ये मेरा ईज़िली डैमेज भी नहीं होता। अभी तक मेरा पहला ब्लेंडर भी ख़राब नहीं हुआ है। जो नेक्स्ट स्टेप आफ्टर फाउंडेशन हम यूज़ कर रहे हैं, मैं अपना मोस्ट फेवरेट कंसीलर यूज़ कर रहा हूँ फ्रॉम टू फेस, और इसका जो शेड है वो है लाइट बेज। और हम कहाँ कहाँ लगाते हैं इसे, centre of forehead, centre of nose, upper lips and below the lips and under eyes. जितनी रिक्वायर्ड है आपको उतना ही लगाना है, बहुत ज़्यादा नहीं फुल फेस कंसीलर लगाना, क्योंकि ऑलरेडी हम फुल फेस पे फाउंडेशन कर चुके हैं। ब्लेंडिंग के टाइम पे आप कंसीलर को जितना स्प्रेड कर सकते हो स्प्रेड करो, क्योंकि कई बार क्या लगता है जिस पे लगाया है वो बहुत ज़्यादा एरिया फेयर लगता है और बाकी डार्कर लगता है। तो ब्लेंडिंग के टाइम पे आप उसे स्मज कर सकते हो एंड जो लगाना है वो उन्हीं पर्टिकुलर एरियाज़ पे लगाना है ताकि उधर पिगमेंट उस कंसीलर का ज़्यादा आए एंड बाकी एरिया पे वो थोड़ा सा स्प्रेडेड वे में आए। तो इसीलिए हमारे ब्राइडल लुक्स वही अच्छी लगती है जिस पे हाईलाइटेड एरियाज़ पे ही कंसीलर अच्छा लगता है। ब्लेंडर मैं सेम यूज़ कर रहा हूँ प्लूम का, और बहुत सॉफ्टली आपको ब्लेंड करना है यार। जितना आप दबा दबा के करोगे, दबा दबा के करोगे और जितना ज़्यादा ब्लेंड करोगे, एक बार ही फिनिश होगी वहाँ पर छोड़ दो। आप उसी एरिया को बार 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 ब्लेंड करते रहते हो और एक टाइम पे क्या होता है, सारी फाउंडेशन एंड कंसीलर आपके ब्लेंडर में पिक होनी शुरू हो जाती है, उसका कोई भी फ़ायदा नहीं है। फिर आप लगाते हो उतनी कवरेज फिर नहीं हो पाती है। तो एक बार ही जस्ट ब्लेंड कर दिया, दैट्स इट. उसके बाद जस्ट पाउडर सेटिंग पे आ जाओ। जो नेक्स्ट स्टेप हम अंडर आइज़ को ब्लेंड कर रहे हैं और अंडर आइज़ को अपने अच्छे से ब्लेंड करना है और अपने क्लाइंट को बोलना है कि ऊपर ही देखें जब तक आपकी पाउडर सेटिंग नहीं होती है। अभी मैं ब्लशर लगा रहा हूँ, ब्लशर ये मैं लगा रहा हूँ रिकोड से, बहुत ही अच्छे क्रीमी ब्लशर है। ब्लशर कई कम लगाना पसंद करते हैं, बाकी हम क्लाइंट के प्रेफरेंस पे भी चलते हैं। अगर आपको ज़्यादा लगाना अच्छा लगता है आप ज़्यादा भी लगा सकते हो, ऑल डिपेंड्स अपॉन यू आपको कितना अच्छा लगता है। आपको लिक्विड लगाना है, आपको क्रीमी लगाना है, जिससे आपको प्यार है आप वो लगा सकते हो। मेरे को सभी अच्छे लगते हैं और मेरे को <laughs> ज़्यादा भी लगाना अच्छा लगता है, कम भी लगाना अच्छा लगता है, क्योंकि ऑलवेज़ हमें क्लाइंट प्रेफरेंस रखनी ही रखनी है, हमें अपनी नहीं चलानी, नहीं जी हमें तो ज़्यादा ही अच्छा लगता है, ऐसा नहीं हम कर सकते।
ब्रशर को अच्छी तरह आपको स्प्रेड करना है, एक ही थोपा हुआ नहीं लगना चाहिए कि एक ही जगह हमने थोपा हुआ है। तो अभी मैं मैक की पैलेट में से, मीडियम पैलेट में से मैं कॉन्टोर कर रहा हूँ और जो मेरे पास ब्रश है ये एनास्तासिया का हाइलाइटर ब्रश है, मल्टीपर्पज़ ब्रश है, आप किसी के लिए भी यूज़ कर सकते हो, आप क्रीमी ब्लश के लिए भी यूज़ कर सकते हो, क्रीम कॉन्टोर के लिए भी, हाइलाइटर के लिए भी, जैसे आपको कंफर्टेबल लगे। अनकॉन्टोर एरियाज़ आपको पता है कौन-कौन से होते हैं, जॉ लाइन हो गया, फॉरहेड हो गया, फॉरहेड की hair line not forehead, nose के साइड्स हो गया, चीक बोन हो गया वहाँ पर। और बहुत ज़्यादा शार्प शार्प कॉन्टोर नहीं करनी है अगर आपको मेरे जैसा मेकअप सीखना है, बहुत सॉफ्ट सी ब्रॉन्जिंग करनी है आपको स्मजिंग में। तो अभी हम अंडर आइज पाउडर सेट करने लगे हैं। तो अभी जो मैं ब्लेंडर यूज़ कर रहा हूँ फॉरएवर 52 का ब्लेंडर यूज़ कर रहा हूँ। अंडर आइज़ के लिए मैं फॉरएवर 52 का इसीलिए यूज़ करता हूँ क्योंकि जो इसका कॉर्नर है वो बहुत शार्प है, तो हमें हेल्प करता है कॉर्नर तक ब्लेंड करने के लिए। और थोड़ा-थोड़ा पाउडर आपको अच्छे से स्प्रेड करना है दोनों अंडर आइज़ पे। देखो अगर तो आपको मेकअप थोड़ा सा डुई रखना है तो आपको फुल फेस पे पाउडर सेटिंग थोड़ी कम करनी है, अगर मैट रखना है तो आप अच्छे से उसे कवर कर सकते हो with the help of powder. मैं बहुत मिनिमल मिनिमल पाउडर ले रहा हूँ, आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा लेरी नहीं है। हम क्या करते हैं पाउडर थप थोपते रहते हैं, बहुत ज़्यादा लगा देते हैं फुल फेस पे। तो पाउडर यार कम लगाओ, बहुत ज़्यादा लगाने की नीड नहीं है। हम पाउडर लगाते भी इतना महंगा है और उसको भी इतना ज़्यादा लगा देते हैं कि फेस पूरा ही मैट हो जाता है। फाउंडेशन अगर ल्यूमिनस है, शेयर भी है, उसको पूरा मैट करके छोड़ते हैं, उसका क्या फ़ायदा। अब देख सकते हो मेरा पाउडर सेट हो चुका है, बट फिर भी कहीं ना कहीं वो ग्लो कर रहा है। जो अभी हम ब्रॉन्जिंग कर रहे हैं, नॉट कॉन्टूर, अभी ब्रॉन्जिंग कर रहे हैं with the help of Charlotte Tilbury compact. जो इसका शेड नेम है वो है 3, नेम है टैन। और जो ब्रश यूज़ कर रहा हूँ ये पी ए सी का बहुत अच्छा ब्रश है। पी ए सी के सारे ब्रशेज़ मेरे को बहुत अच्छे लगते हैं। और ब्रशेज़ पे बहुत ज़्यादा पर्टिकुलर नहीं होना। आप मेरे से पूछते रहते हो सर कौन सा ब्रश यूज़ करा, कौन सा ब्रश यूज़ करा। अब मैं कई बारी हर मेकअप में डिफरेंट ब्रश यूज़ कर रहा होता हूँ, पर्टिकुलर बिल्कुल भी नहीं है कि हम यही ब्रश यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अपना हाथ थोड़ा फ्लेक्सिबल रखो, जो ब्रश मिला जहाँ से भी मिला आप कर पाओ उससे। चैलेंजिंग होना चाहिए आपके लिए। कोई आपको ब्रश सेट दे दे, आप इससे मेकअप करके दिखाओ, आप ये नहीं बोल सकते कि आप इससे नहीं कर सकते, आप कर सकते हो, आपको आनी चाहिए वो चीज़। तो अभी हम ब्लशर लगा रहे हैं। ब्लशर जो मैं लगा रहा हूँ वो है टार्ट ब्लश बुक से, और जो मेरे पास ब्रश है वो है Morphe. Blush book I know discontinue हो चुकी है, बट हमारे पास थोड़ी सी पड़ी है, हम उसमें से ही लगाते रहते हैं, थोड़े से इफेक्ट के लिए बहुत अच्छा लगता है।
बहुत सटल सा, बहुत ही लाइट सा हम अंडर आइज पे सेम क्रायोलन की पैलेट में से स्मज कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा हमने डार्क नहीं करना है, तो हम सेम बहुत लाइटर सा with a small blending brush और पेंसिल ब्रश कर रहे हैं। एंड गाइस, मेरी ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त को इंस्टाग्राम मेरे अकाउंट पे, एक प्राइवेट अकाउंट पे एक फ्री मास्टर क्लास हो रही है। अगर किसी को ज्वाइन करनी है मेरे पेज पे जाके मुझे फॉलो करें और उस पर first creative, first poster, first post पे सारी डिटेल्स मेंशनड हैं, वो स्टेप्स फॉलो करके आप ज़रूर उस क्लास को फ्री ऑफ कॉस्ट अटेंड कर सकते हो। और मेरे को इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करें। अभी जो नेक्स्ट स्टेप है वो हम कर रहे हैं आईब्रोज़। आईब्रोज़ के लिए जो मैं ब्रश यूज़ करता हूँ या तो पीएसी का या तो एनास्टासिया का या कोई भी एंगुलर ब्रश। और जो मैं पैलेट यूज़ कर रहा हूँ वो फॉरएवर 52 की पैलेट है। और बहुत ज़्यादा डार्क या बहुत ज़्यादा सिमेट्रिकल आईब्रोज़ नहीं बनानी, हमने बहुत मिनिमल सी आईब्रोज़ बनानी है जो देखने में अच्छी लगे, नेचुरल लगे। अभी हम ब्रोबोन को हाईलाइट कर रहे हैं, ऑप्शनल है, आप ब्रोबोन को हाईलाइट भी कर सकते हो, अवॉइड भी कर सकते हो, जैसे आपको सूटेबल लगे। जो मैं मस्कारा यूज़ कर रहा हूँ ये है मेबलिन क्लॉसल मस्कारा। बस आप कोई भी वाटरप्रूफ मस्कारा कर सकते हो। ये मेरे को थोड़ा हैंडी लगता है, अवेलेबल होता है, तो हम ये वाला मस्कारा यूज़ कर लेते हैं। मेरे को इस मस्कारे से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप मैक, लानकम कोई भी मस्कारा यूज़ कर सकते हो, एस्टी लॉडर जो भी आपका फेवरेट है, फॉर 52 का भी, रिकोड का भी, कोई भी, बस वो वाटरप्रूफ होना चाहिए। उसके बाद हम बहुत ही लाइट वेट सटल सी लैशेज़ लगा रहे हैं। और जो ये लैशेज़ है वो हैं हमारे पास यूरो पेरिस की। यूरो पेरिस की भी लैशेज़ बहुत अच्छी हैं, फ्लैटरी नहीं है बट सटल में बहुत अच्छी लगती हैं अगर आपको सटल सा करना है। देन हम जो लैश लाइन है उसको टॉप अप कर रहे हैं विद द लिक्विड लाइनर। जो लिक्विड लाइनर हम यूज़ करते हैं वो है फेसेस कनाडा का, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही मैट है, वो आप यूज़ कर सकते हो। और जो मैं ब्रश यूज़ कर रहा हूँ ये है प्रो आर्ट का पी ई थर्टी, जो कि बहुत ही शार्प लाइनर ब्रश है। मेकअप को आपने ऑलवेज थोड़ी नीटनेस से करना है। जितना नीटली करोगे, हर एक स्टेप को डिफाइन करोगे, अपना दिल डालोगे, उतना मेकअप अच्छा होगा। हम दिल हार के मेकअप करते हैं उतना मेकअप ग्लो नहीं करता, क्योंकि हमने हर एक स्टेप पे ध्यान नहीं दिया। जो भी हम लिप लाइन कर रहे हैं, लिप लाइन कर रहे हैं with the help of Kryolan lip pencil. बहुत अच्छी है, बहुत स्मूथ है। आप कलर बार की भी यूज़ कर सकते हो, शुगर की भी यूज़ कर सकते हो, फॉरएवर की भी। और प्रोडक्ट के पर्टिकुलर बहुत ज़्यादा नहीं होना, अगर जिससे काम चल सकता है आप उससे कर सकते हो।
अभी मैं लिप पैलेट से बहुत ही न्यूड लिप शेड लगा रहा हूँ with the help of lip wand और इसी से ही हमारी जो लुक है फुल सटल लुक वो कंप्लीट होने वाली है। I hope आपको ये लुक बहुत अच्छी लगी होगी। एंड I think मैंने देखा अभी लिप शेप जो मैं लिप शेड सॉरी मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये रिकोड का आई थिंक संडे मंडे में से जो न्यूड वाला शेड है वो वाला यूज़ कर रहा हूँ। सॉरी मैंने लिप पैलेट बोल दिया, ठीक है। तो ये वाला शेड भी बहुत अच्छा है, रिकोड के शेड भी लिप कलर्स कुछ तो बहुत संडे मंडे हो गया, ट्यूसडे हो गया, मदर्स डे हो गया, ये बहुत लिप शेड्स कुछ बहुत अच्छे हैं। एंड फाइनली हमारी लुक गाइस बहुत अच्छी कंप्लीट हो गई है। एंड इसे मैं फिक्स कर रहा हूँ with the fix plus, MAC fix plus and down mascara कर रहे हैं वो है फेरारूशी का, बहुत ही अच्छा लगता है, ये भी बहुत अच्छा है। थाउजेंड रुपीज़ तक का आता है बट काफ़ी देर चल जाता है। और इसी से ही गाइस हमारी लुक कंप्लीट हो रही है। एंड मेरे को प्लीज़ इस पे लाइक कमेंट एंड शेयर जितना कर सकते हो, जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हो सबको हेल्प करो ताकि ये सभी ट्यूटोरियल फुल जो मैंने सारी डिटेल्स बताई हैं सभी के पास पहुंच सकें। एंड मेरे को कमेंट करके बताना कि आपको ये लुक कैसे लगी, कोई नई चीज़ अच्छी लगी वो भी बता सकते हो, कौन सी चीज़ें मैं आगे और अच्छे से एक्सप्लेन करूँ कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे वो भी बता सकते हो। कमेंट ज़रूर करना है आपको, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं कमेंट करके बताना है ये लुक आपको कैसे लगी, कितनी इन्फॉर्मेटिव रही। मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है Himanshu Gupta Makeup को। एंड अगर किसी ने मेरा लाइव मेकअप देखना है वो ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त की मेरी लाइव क्लास को ज्वाइन कर सकता है, वो सबके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। एंड ये रही हमारी फाइनल लुक। एंड किसी ने अगर हमारे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया वो SUBSCRIBE करे एंड वेट करें for next video. Bye bye.